हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल logicpathshala में। सो, आज देखिए, आज का टॉपिक है वीडियो का military exercises 2021। तो इस साल आपके जो इम्पोर्टेंट मिलिट्री एक्सरसाइज हुई हैं, क्योंकि एग्जाम में यहाँ से एक क्वेश्चन ज़रूर बनता है, तो आज हम सारी चीज़ों को कवर करेंगे और मैं आपको क्विज फॉर्म में वीडियो करवाने वाली हूँ ताकि आप लोग ये भी जान सकें कि क्वेश्चन किस तरीके से बन सकते हैं इस टॉपिक से, और उसका भी एक्सप्लेनेशन भी करेंगे, उसके बारे में जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे उनको भी यहाँ पे कवर करते चलेंगे। इस वीडियो का PDF आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट टेलीग्राम पर मिल जाएगा और जितनी भी वीडियोस आपको चैनल पे मिलेंगी सभी की PDF आपको फ्री में प्रोवाइड करी जाती है, तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और बने रहिए इस कंप्लीट वीडियो में, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेशन है आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए। क्वेश्चन देखिए क्या है। क्वेश्चन ये पूछा है कि in which state of India, Bharat के कौन से राज्य में वज्र प्रहार जो मिलिट्री एक्सरसाइज है इसको आयोजित किया गया और ये एक्सरसाइज किस किस के बीच में हुई, इंडिया और अमेरिका के बीच में। क्वेश्चन देखो, मैं आपको बस थोड़ा सा बता देती हूँ क्वेश्चन किस तरीके से बनते हैं। कोई भी एक्सरसाइज है तो वो कौन सी दो कंट्रीज़ के बीच में हुई, एक ही क्वेश्चन बनता है। वो एक्सरसाइज कहाँ पे कंडक्ट कराई गई है, ये क्वेश्चन भी बनता है। उसका अगर एडिशन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे एक्सरसाइज का हमें एडिशन याद करने की ज़रूरत नहीं होती, बट जो इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है उनका हमें एडिशन भी पता होना चाहिए। ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन ना बनते हैं यहाँ से ज़रूर। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो, अ, वज्र प्रहार एक्सरसाइज है ये हुई कहाँ पे है, तो हुई कहाँ पे है ये, तो आंसर क्या हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश। आप लोग भी साथ साथ में आंसर लगाते रहे, लगाते रहें अपने। किसके बीच में हुई, इंडिया और अमेरिका के बीच में। तो देखो मैं याद भी कराती चलूँगी आप लोगों को साथ ही साथ में, याद हम ऐसे करेंगे। देखिए वज्र, वज्र हमें पता है कि इंद्र, भाई इंद्र का आप एक अस्त्र समझ लीजिए, तो इंदिरा से रिलेट नहीं करना इसको, आप कभी इसको इंदिरा से रिलेट कर लें। तो वज्र जो है वो इंद्र का बहुत ही पावरफुल, बहुत ही स्ट्रॉन्गेस्ट वेपन है, ओके। और पावरफुल कंट्री और स्ट्रॉन्गेस्ट कंट्री में अगर हमारे माइंड में सबसे पहले कौन सी कंट्री आती है, भाई यूएसए ही आती है। तो इसलिए हम वज्र को यूएसए के साथ यानी अमेरिका के साथ रिलेट करेंगे। और जैसे हिम, हिम आपकी जो बर्फ़ है वो भी तो स्ट्रांग होती है, मतलब एक तरीके से कड़क होती है, है ना। तो हिम से यहाँ पे हिमाचल प्रदेश भी याद रहेगा कि कौन से जगह पे हुई है, तो हिमाचल प्रदेश में इसको कराया गया। कौन सा एडिशन हुआ है, तो देखिए इस बार ग्यारहवां इसका एडिशन हुआ है, जो कि हिमाचल प्रदेश के बकलोह, अ, में जो है वो इसका आयोजन कराया गया था। इससे पिछला याद रखो, कई बार इससे पिछला भी पूछ लेते हैं, ये 2019 में हुआ था, दसवां एडिशन जो कि यूएसए के सिएटल में हुआ था, ठीक है। तो मैंने वही आपको बोला कि जो भी क्वेश्चन से रिलेटेड आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन होगी वो भी साथ ही साथ में लेते चलेंगे, ताकि कोई क्वेश्चन एग्जाम में आप लोगों का छूट ना पाए। तो मैं आशा करती हूँ कि वज्र प्रहार वाला आपको क्लियर हो गया होगा बिल्कुल। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पे।
सेकंड क्वेश्चन पूछा है, जो खंजर 2021 में military exercise हुई है वो इंडिया और कौन सी देश के बीच में हुई है। यहाँ पे आप लोगों से कंट्री पूछ लिया, आप लोगों को यहाँ पे एक्सरसाइज का नाम दिया है। तो जो खंजर एक्सरसाइज हुई है ना वो इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में हुई है। याद हम ऐसे करेंगे, देखो जब भी हम किसी को खंजर मारते हैं, मान लो आपने टीवी में देखा होगा ना, मूवीज़ में या बहुत आ, जो भी चीज़ें सीरियल वगैरह आते हैं, कोई किसी को खंजर जैसे चाकू मार देता है तो वो नीचे गिर जाता है। अब भाई गिर जाता है, अब इतना तेज़ से उसे मारोगे तो बचेगा भी नहीं, मर जाएगा और मरने के बाद कहाँ पहुँच जाएगा, कब्रिस्तान पहुँच जाएगा। ठीक है, तो देखो गिर, किर्गिस्तान में गिर भी आ रहा है और कब्रिस्तान से भी हमें थोड़ा सा याद हो जाएगा किर्गिस्तान। हुई कहाँ पे, ये किर्गिस्तान में ही एक्सरसाइज हुई है। किर्गिस्तान की कैपिटल है बिश्केक, उसमें ये इसका आयोजन किया गया। इसका एडिशन कौन सा है, एट्थ एडिशन हुआ है। ये हर साल होती है, 2011 से शुरू हुई है। अब आप सोचोगे कि 2011 से हुई है तो इस बार एट्थ एडिशन क्यों हुआ, क्योंकि देखिए 2015 में ये बीच में आ, इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में एग्रीमेंट हुआ था तो स्टॉप हो गई थी एक दो साल के लिए, इसलिए ध्यान रखो 2021 में इसका आठवां एडिशन हुआ है। कहाँ पे हुआ, बिश्केक में हुआ, ध्यान रखिएगा। तीसरा क्वेश्चन है देखिए, बायलेटरल नेवल एक्सरसाइज यानी जो द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास है वरुण 2021, इसका आयोजन भारत और कौन से देश के बीच में हुआ है। क्वेश्चन में एक आप लोगों से कंट्री ही पूछी है, तो अगर हम वरुण की बात करते हैं तो ये भारत और फ्रांस के बीच में ये जो एक्सरसाइज है वो होती है। अच्छा, वरुण से याद रख लो, वरुण से आपको वरुण धवन एक्टर या एक्टर याद आ जाएंगे। ठीक है, तो हम ऐसे ही ट्रिक बनाएंगे कि जो वरुण धवन एक्टर है ना, उनके अरबों में फ़ैन हैं, मतलब लोग बहुत ज़्यादा उनके फ़ैन हैं, तो अरबों लोग उनके क्या हैं, फ़ैन हैं, तो फ़ैन से फ्रांस हो जाएगा। और ये एक्सरसाइज जो कंडक्ट हुई है वो कहाँ पे हुई है, अरेबियन सी में हुई है, इसलिए हमने अरबों लोग बोला, तो अरब से आपको याद हो जाएगा अरेबियन सी, जहाँ पे ये एक्सरसाइज हुई है। कौन सी हुई है, वरुण 2021। इसका कौन सा एडिशन हुआ है, तो इसका नाइनटीन्थ एडिशन हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है। और इसमें देखो एक और चीज़ आपको ध्यान रखना है कि this is the first time इसमें यूएई ने भी इस बार पार्टिसिपेट किया था वरुण मैरीटाइम एक्सरसाइज में। वैसे तो एक्सरसाइज सिर्फ आपकी इंडिया और फ्रांस के बीच में हुई है, बट इस बार इसमें यूएई ने भी पार्टिसिपेट किया, तो एडिशनल बातों में ध्यान रखिएगा इसको। राइट, आपको क्लियर हो गया क्वेश्चन। नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। In March 2021 a joint military exercise जिसका नेम है दस्तलिक सेकंड, जो कि इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में हुई है, पूछा जा रहा है कि भारत के किस राज्य में ये हुई है एक्सरसाइज। देखो क्वेश्चन फिर से बहुत अलग-अलग तरीके से पूछ, पूछा गया। यहाँ पे आप लोगों से कंट्री बता दी कि भाई इंडिया और उज्बेकिस्तान में, लेकिन आप लोगों से पूछ लिया कि एक्सरसाइज हुई कहाँ पे है। तो यहाँ पे अगर हम दस्तलिक की बात करते हैं तो ये एक्सरसाइज कहाँ पे हुई है, आंसर हो जाएगा यहाँ पे उत्तराखंड। तो उत्तराखंड राज्य में, उत्तराखंड राज्य में रानीखेत है, वहाँ पे इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में एक्सरसाइज हुई है। ध्यान रखिएगा, चौबटिया उत्तराखंड में जगह है। इसका जो पहला है, क्योंकि देखो इस बार इसका सेकंड ही edition हुआ है तो इसलिए आपको पहला edition भी ध्यान रखना है। पहला edition इसका ताशकंद में ही हुआ था, उज्बेकिस्तान में। कब हुआ था? 2019 में। तो दस्तलिक से याद रखना है इंडिया और उज्बेकिस्तान। कहाँ पे हुई? उत्तराखंड में इस बार हुई। इस बार इसका कौन सा edition हुआ है? तो इस बार इसका दूसरा edition हुआ है। क्वेश्चन सारों में से कोई सा भी बन सकता है। इसके बाद है जो सिक्सटीन्थ edition हुआ है, इंडिया और यूएस की जॉइंट military exercise होती है जिसका नेम है युद्ध अभ्यास। तो जो युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज है वो इंडिया और यूएस के बीच में होते हैं तो हमें पता चल गया, लेकिन कौन से भारत का राज्य है जहाँ पे ये एक्सरसाइज को कंडक्ट कराया गया है? तो ये एक्सरसाइज कहाँ पे हुई है? राजस्थान में हुई है। क्वेश्चन में ही देखो दो क्वेश्चन बन गए, एक तो edition इसका सोलवा है और इंडिया और यूएस के बीच में हुआ है, ठीक है। याद ऐसे करेंगे, देखो इन दिनों इन दिनों आजकल क्या हो रहा है कि जितने भी अमीर लोग हैं ना, वो आपस में राज करने के लिए युद्ध कर रहे हैं। तो युद्ध से युद्ध अभ्यास हो गया, राज से राजस्थान क्लियर हो गया, अमीर से अमेरिका हो गया। तो आपको पता है कि आपस में होता ही है कि अमीर लोग सोचते हैं कि मैं ज़्यादा पैसा कमा लूँ, फिर वो सोचता है कि मैं उससे ज़्यादा पैसा कमा लूँ, मेरा राज रहेगा। तो इस तरीके से सब लोग आपस में ना एक तरीके से युद्ध कर रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाने के लिए। ये इसका सोलहवां edition हुआ है दोनों आर्मीज़ के बीच में, और इससे जो प्रीवियस इसका edition हुआ था वो आपका यूएस के सिएटल में हुआ था, ध्यान रखिएगा। इसके बाद है अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, which is the third country to join the naval exercise जिसका नेम है Iran Russia maritime security belt 2021। तो दो कंट्री तो आपकी ईरान और रशिया ही हैं जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया। क्वेश्चन में पूछा है कि तीसरा देश इसमें इस बार कौन सा शामिल हुआ है, तो तीसरा देश कौन सा शामिल हुआ? इंडिया। तो तीन कंट्रीज में शामिल हुई है, इंडिया, ईरान और रशिया। ऐसे ही क्वेश्चन बनेगा बिल्कुल ये। और ये हुआ कहाँ पे है, तो जो इंडियन ओशियन है, हिंद महासागर है, उसके उत्तरी भाग में जो है ये एक्सरसाइज हुई है। और चाइना की नेवी ने ऑल्सो ज्वाइन द एक्सरसाइज, लेकिन चाइना की नेवी ने इसमें वैसे पार्टिसिपेट नहीं करा, सिर्फ ज्वाइन किया है इस एक्सरसाइज को, ध्यान रखना। इसके बाद है in which state border security force यानी BSF carried out operation Sard Hawa. तो कौन से राज्य में जो सीमा सुरक्षा बल है उन्होंने ऑपरेशन सर्द हवा को अंजाम दिया है, मतलब ये जो ऑपरेशन है उसको चलाया है। तो अगर हम राज्य की बात करें तो राज्य हो जाएगा आपका राजस्थान। राजस्थान में ऑपरेशन सर्द हवा को आयोजित किया, मतलब या फिर चलाया गया किसके द्वारा? बीएसएफ के द्वारा। मेन उद्देश्य देखो क्या था, क्योंकि राजस्थान का जो इलाका है उसका बॉर्डर शेयर हो रहा है आपको पता है दूसरी कंट्री के साथ। तो कई बार ऐसा देखा गया है कि बॉर्डर क्रॉस करके जो घुसपैठियाँ हैं वो आ जाते हैं, तो उनका जो सीमावर्ती क्षेत्र है वहाँ पे और भी ज़्यादा सुरक्षा बढ़ाने के उद्देश्य से ये जो एक्सरसाइज है वो कराई गई थी। एक्सरसाइज नहीं कह सकते, मतलब एक तरीके का ऑपरेशन है जिसको बीएसएफ के द्वारा शुरू किया गया था। आ जाता है आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन, बीएसएफ यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, ज़रूर बताएगा कि इसका एस्टेब्लिशमेंट कब, इसकी स्थापना हुई, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट बन सकता है, तो इसके आंसर आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर करें। इसके बाद देखिए कौन सी which anti satellite space exercise जिसका नेम है एस्टर एक्स, ये कौन सी कंट्री के साथ, कौन सी कंट्री ने इसको आयोजित किया। तो जो एस्टर एक्स एक्सरसाइज है ना, ये एक एंटी सैटेलाइट स्पेस अभ्यास है, भाई स्पेस में हुआ था ये अभ्यास। ये कंडक्ट किसने कराया था, क्वेश्चन में आप लोगों से ये पूछ रहे हैं, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे फ्रांस। तो देखो ये फ्रांस का ना अपना पहला सैटेलाइट, आप कह लो कि सैटेलाइट मतलब स्पेस एक्सरसाइज थी। इसमें जर्मन की स्पेस एजेंसी और यूएस की स्पेस एजेंसी ने भी इसमें एक तरीके से पार्ट लिया था, ठीक है। ये जो एक्सरसाइज है विच हैज़ बीन, जिसका अभी नाम एस्टर एक्स हो गया है, ये या एक फ्रेंच की जो पहली सैटेलाइट थी 1965 में जो फ्रेंच की पहले सैटेलाइट थी, उसके याद में इस एक्सरसाइज को नाम एस्टर एक्स दिया गया है। तो ध्यान रखिएगा ये किसकी एक्सरसाइज है, ये है आपकी फ्रांस देश की, ठीक है। इसके बाद है रिसेंटली एयरफोर्स एक्सरसाइज है जो आपका वायुसेना अभ्यास है, नाम है एक्स डेजर्ट फ्लैग सिक्स। ये एक्सरसाइज कौन सी कंट्री या इस एक्सरसाइज को कौन सी कंट्री में कराया गया जिसने जिसमें भारत ने भी इसमें भाग लिया है। तो इस एक्सरसाइज में देखो भारत ने भी भाग लिया है और ये एक्सरसाइज कंडक्ट कराई गई है यूएई में। नाम क्या है इसका, एक्स डेजर्ट फ्लैग सिक्स एक्सरसाइज, ठीक है। और इसका आयोजन यूएई में हुआ और इसमें और भी कंट्रीज़ थी जिन्होंने पार्टिसिपेट किया है। देखिए जैसे कि यूएसए की एयरफोर्स भी थी इसमें, फ्रांस, सऊदी अरेबिया हो गया, साउथ कोरिया हो गया, बहरीन हो गया। बट आपको इंडिया का ध्यान रखो कि इंडिया ने इसमें पार्टिसिपेट किया। यहाँ से क्वेश्चन यही बनेगा और ये क्वेश्चन बनेगा कि हुई कहाँ पे है। तो यूएई में जो एक्स डेजर्ट फ्लैग सिक्स एक्सरसाइज है ये हुई है। इसी के नाम जैसी बिल्कुल सिमिलर सा नाम है, बट कंफ्यूज नहीं होना, ये है एक्स डेजर्ट नाइट 21। ये एक्सरसाइज बिटवीन मतलब कौन से दो देशों की एयरफोर्स के बीच में हुई है, कहाँ कहाँ कौन से दो देश हैं, तो ये हो जाएंगे इंडिया और फ्रांस। तो इंडिया और फ्रांस के बीच में, तो इसे मैं याद करा देती हूँ। देखो जिसमें बहुत सारी कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया उसमें आप लोगों से कंट्री नहीं पूछेंगे, इसलिए मैं वहाँ पे कोई ट्रिक नहीं बता रही आपको। लेकिन जहाँ पे सिर्फ दो ही कंट्रीज़ पार्टिसिपेट कर रही वो आपको ज़रूर पूछेंगे डेफिनेटली। तो ट्रिक इसका देखो क्या है कि डेजर्ट में नाइट, मतलब आप किसी रेगिस्तान वाले इलाके में वहाँ पर आपको नाइट में रुकना है, गर्मी बहुत होगी तो भी आपको फ़ैन की ज़रूरत पड़ेगी, तो फ़ैन से हो जाएगा फ्रांस। तो डेजर्ट और नाइट वाली जो एक्सरसाइज है वो इंडिया और फ्रांस के बीच में हुई है। और इसके अलावा देखो इंडिया और फ्रांस के बीच में वरुण एक्सरसाइज भी हुई, गरुण एक्सरसाइज भी होती है और शक्ति एक्सरसाइज भी होती है। तो एडिशनल इन्फॉर्मेशन में तीनों एक्सरसाइज भी ध्यान रखिएगा।
इसके बाद है देखो अगला, भारत ने जो शांति और अग्रोसीना मिलिट्री एक्सरसाइज है इसमें भाग लिया। तो भारत ने किस देश में, यानी ये एक्सरसाइज कौन से देश में हुई है जिसमें भारत ने भी भाग लिया है? एक्सरसाइज का नाम है शांतियार एग्रोसेना सैन्य अभ्यास। तो आंसर है बांग्लादेश। ये जो एक्सरसाइज है वो कहाँ हुई है? बांग्लादेश में। इसका एक थीम भी रखा गया, Robert peace keeping operation. India ने इसमें पार्टिसिपेट किया। अलॉन्ग विद इसमें रॉयल जो भूटान आर्मी है उसने भी पार्टिसिपेट किया है, श्रीलंका की आर्मी ने भी पार्टिसिपेट किया, और जब बांग्लादेश में देखो हुई है तो भाई बांग्लादेश की आर्मी ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया है। तो ध्यान रखो यहाँ से क्वेश्चन ये बनेगा कि एक्सरसाइज कहाँ पे हुई है। इसके बाद है यूक्रेन और यूनाइटेड स्टेट ने संयुक्त रूप से सी ब्रिज नाम से एक्सरसाइज को शुरू किया है। बताना क्वेश्चन में ये है कि ये एक्सरसाइज कहाँ पे हुई है। क्वेश्चन का ना, क्वेश्चन देखिए क्या है, क्वेश्चन में आप लोगों से सी ब्रीज का नाम पूछा है, ठीक है। तो अगर हम बात करें ये कहाँ पे हुई है एक्सरसाइज, तो ये यूक्रेन और यूनाइटेड स्टेट्स के बीच में ब्लैक सी में हुई है। चलो इसे हम थोड़ा सा याद कर लेते हैं। देखो सी ब्रीज, ब्रीज को हम हवा से रिलेट करेंगे। अब चलो मान लो बहुत अच्छी अच्छी से हवा चल रही है, उसके बाद क्या होता है एकदम से काले बादल आ जाते हैं। थोड़ा इमेजिन करो, थोड़ा सा काले बादल आ जाते हैं, तो काले बादल का आते ही हमें माइंड में आ जाता है कि अब तो क्या होगी, रेन होगी, मतलब बारिश होगी। तो रेन से देखो यूक्रेन हो जाएगा, काले बादल का मतलब ये ब्लैक सी में हुई है। अब जब बहुत काले बादल हो जाते हैं तो बारिश बहुत ही ज़्यादा पड़ती है, बहुत ज़्यादा बारिश पड़ती है, तो आम लोगों को तो दिक्कत नहीं होती, वो सॉरी आम लोगों को तो परेशानी होती है ना, नॉर्मल लोग हैं, लेकिन भाई अमीर लोगों को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे बाढ़ आ जाए कुछ भी आ जाए, उनके पास तो भाई पैसा ही बहुत है ना। तो अमीर से अमेरिका हो जाएगा। It means इसमें यूक्रेन और अमेरिका ने पार्टिसिपेट किया है। एक्सरसाइज हुई कहाँ पे है, ब्लैक सी में ये एक्सरसाइज हुई है। और इस एक्सरसाइज में देखो नाटो की जो स्टेट्स हैं ना, वो इसमें सहयोगी थे, मतलब इसमें शामिल हुए थे। ओके, ये जो एडिशन हुआ था ये अब तक का, मतलब इस एक्सरसाइज का सबसे बड़ा लार्जेस्ट एडिशन था, लार्जेस्ट एक्सरसाइज हुई थी जिसमें 5000 मिलिट्री पर्सनल ने इसमें पार्टिसिपेट किया फ्रॉम 30 कंट्रीज। तो इसमें इन्वॉल्व हुए थे, लेकिन एक्सरसाइज ध्यान रखो यूएसए और यूक्रेन के बीच में होती है, उनकी जॉइंट नेवल एक्सरसाइज है। इसके बाद है इंदिरा 2021। इंदिरा ये जो एक एक्सरसाइज है वो देखो रशिया में हुई। ठीक है, क्वेश्चन में पूछा है कि कौन सा एडिशन हुआ, ये होती है इंडिया और रशिया के बीच में, हुई भी रशिया में ही है, और इस बार जो इसका एडिशन हुआ है वो बारहवां एडिशन हुआ है। ठीक है, याद ऐसे करेंगे कि इंद्र, भाई इंद्र आपने देखा होगा ना, उनका जो एक मूड होता था ना वो बहुत ही ज़्यादा फ्लक्चुएट होता था, तो वो रूस जाते थे एकदम, अगर उनके लिए कोई कुछ नहीं करता था तो, है ना, तो रूस से हो जाएगा रशिया, तो इंद्र को हम रूस से रिलेट करेंगे तो रशिया हमें याद आ जाएगा। और बारहवां एडिशन है तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, 2003 से एक्सरसाइज हो रही है, बाइलेटरल हो रही है, मतलब दो ही देशों के बीच में हो रही है।
लेकिन 2017 में ऐसा हुआ था कि पहली बार ये ट्राई सर्विसेज एक्सरसाइज हुई थी, मतलब इसमें तीन देशों ने पार्टिसिपेट करा था 2017 के टाइम पे। वैसे आपको इंद्र एक्सरसाइज जो है वो एक बायलेटरल नेवल एक्सरसाइज है। इसके बाद है corporate exercise. Corporate exercise India और कौन से देश के बीच में हुई? तो कॉर्पोरेट एक्सरसाइज हुई इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में। कॉर्पोरेट से याद करो कि ऐसे याद कर लो कि इन दोनों ने कार की जगह पेट ले लिया। भाई कार लेने गए थे लेकिन इनको पेट पसंद आ गया, तो इन दो से हो जाएगा इंडोनेशिया। कार से कोर और पेट से पैट, तो कोर पेट एक्सरसाइज जो है वो इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में हुई। इस बार इसका थर्टी सिक्स edition हुआ है। इसका जो नाम है वो है इंडिया इंडोनेशिया कॉर्पेट, ठीक है। इसके अलावा इंडोनेशिया के साथ भारत कौन-कौन से और एक्सरसाइज करता है? समुद्र शक्ति भी इसके साथ होती है और गरुड़ शक्ति भी। देखो गरुड़ एक अलग एक्सरसाइज है, लेकिन गरुड़ शक्ति अगर पूछेंगे तो अलग है, तो इस तरीके से कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है आप लोगों को। इसके बाद अगला देखो कौन सी एक्सरसाइज है, जायद तलवार 2021। इसका आयोजन अबू धाबी के तट पर हुआ है। इसमें कौन से दो देशों ने पार्टिसिपेट किया है, यहाँ पे आप लोगों से ना ये पूछ रहे हैं। तो जायद तलवार जो एक्सरसाइज है वो इंडिया और यूएई कंट्री के बीच में हुई है। तो देखो अगर आप याद ऐसे करेंगे, इन यूएई के जो प्रेसिडेंट है, मतलब जो वहाँ पे प्रिंस है ना, उनका नाम है खलीफा बिन जायद अल नहान, तो उनके नाम में ही जायद आता है, तो इसलिए आपको याद हो जाएगा कि यूएई के साथ जो है वो एक्सरसाइज हुई है और अबू धाबी में ही एक्सरसाइज हुई है। इसका मेन उद्देश्य यही है, दोनों देशों की जो नौसेनाएं हैं उनके बीच में तालमेल को बढ़ाना इसका मेन उद्देश्य है। तो ध्यान रखिएगा एक्सरसाइज का नाम। इसके बाद है T T X. T T X होता है ट्राइलेटरल टेबल टॉप एक्सरसाइज। तो ट्राइलेटरल है मतलब इसमें तीन कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया होगा, उन तीनों कंट्रीज़ का नाम आप देख सकते हो, इंडिया, श्रीलंका, मालदीव। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ these. याद ऐसे भी कर सकते हो कि टेबल पर क्या रखा है, सेम रखा है, एस से श्रीलंका, आई से इंडिया, एम फॉर मालदीव, ठीक है। तो ऐसे याद करेंगे। और टी टी एक्स देखो एक जो एक्सरसाइज है ये वर्चुअली हुई है, ये एक्सरसाइज ऐसे फिजिकली नहीं है, वर्चुअली इसको कंडक्ट कराया गया था और by the maritime warfare centre Mumbai. और इसका मेन फोकस यही था कि जो आपके समुद्री खोज हैं या फिर ऐसी चीज़ें जो रेस्क्यू ऑपरेशंस होते हैं उन पर स्पेशली फोकस किया गया, या मैरीटाइम क्राइम्स जो बढ़ रही हैं उन पर इस एक्सरसाइज के द्वारा फोकस किया गया। इसके बाद है अगला डिफेंडर यूरोप 21, ये जो एक्सरसाइज है ये कहाँ पे शुरू हुई? तो जो डिफेंडर यूरोप 2021 एक्सरसाइज है ये शुरू हुई है आपकी कहाँ पे, अल्बानिया में। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे अल्बानिया। इसमें देखो ये जो एक्सरसाइज है ना ये नाटो नाटो ने इसको लॉन्च किया है और ये जॉइंट military exercise है। तो एक क्वेश्चन और आ जाता है कि नाटो में बताना है कि कितनी countries शामिल हैं, कितने इसके मेंबर स्टेट हैं और इसका स्थापना वर्ष बताइएगा नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन का। आप लोग जितने क्वेश्चन का आंसर करोगे उतना ही आपका माइंड और ज़्यादा जो है वो बढ़ेगा। भाई देखो नॉलेज शेयर करने से नॉलेज कम थोड़ी ना होती है।
आगे देखो क्या है, where was the Indian navy और यूरोपियन यूनियन नेवल फोर्स, जिसका नाम आप शॉर्ट में देख सकते हो I N यूनिफोर, ये एक्सरसाइज जो है वो हुई है। तो यहाँ पे हमें ध्यान रखना है कि जो एक्सरसाइज है ना वो बताना है कि कहाँ पे इसका आयोजन किया गया है। तो आंसर हो जाएगा gulf of Aden. Gulf of Aden में इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कराया गया। क्वेश्चन एक और बन सकता है कि बताइए इस एक्सरसाइज में इंडिया का कौन सा शिप गया, तो त्रिकंद जो है शिप है वो इंडिया का इस एक्सरसाइज के द्वारा जो है वो पार्टिसिपेट। और देखिए अलॉन्ग विद इंडियन नेवी इसमें अदर नेवल फोर्स भी थी, जैसे इटली, स्पेन और फ्रांस ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था, और जो कि कहाँ पे हुई, गल्फ ऑफ एडन में हुई। तो यहाँ से दो क्वेश्चन बनेंगे, कहाँ पे इसका आयोजन किया गया और इंडिया का कौन सा शिप है जिसने इसमें पार्टिसिपेट किया, तो त्रिकंद नाम ध्यान रखना। इसके बाद है टर्की और कौन सी कंट्री के बीच में जॉइंट military exercise है, नाम है मुस्तफ़ा केमल अतातुर्क, जो कि बाकू में हुई। क्वेश्चन में देखो बहुत सारी चीज़ें बोली हैं, आ, बताना है देखो कि आ, ये जो तुर्की और कौन से देश के बीच में हुई है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे अजरबैजान। याद ऐसे कर सकते हो कि आ, सुर लगाकर, कि कुछ लोग हैं ना बैठे हैं वो क्या कर रहे हैं, सुर लगाकर कमाल के भजन गा रहे हैं। कमाल से केमल हो गया, सुर से तुर, सुर से तुर बनाओ, तुर से टर्की हो गया, भजन गा रहे हैं तो भजन से बैजन हो जाएगा। तो अजरबैजान और टर्की के बीच में ये जो एक्सरसाइज है वो होती है। मेन उद्देश्य ये है कि दोनों देशों की जो सेनाएं हैं उनके बीच में बातचीत में सुधार लेके आना और उनके जो भी स्किल्स हैं उनको डेवलप करना इसका मेन उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन है इंडिया और कौन सी कंट्री के बीच में पहली बार अल मोहिद अल हिंदी एक्सरसाइज हुई है, तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये इंडिया और सऊदी अरेबिया के बीच में हुई है। ठीक है, देखो इंडिया से आपको हिंदी समझ में आ जाएगा, ओके, और मोह से देखो रब से हमें बहुत मोह होती है तो हम ऐसी सौ कहते हैं ना कसम खा रहे हैं, सौ सौ मतलब कसम खा रहे हैं कि रब से हमें बहुत मोहब्बत है, तो आपका सऊदी अरेबिया से, से क्या हो जाएगा, मोहम्मद को रिलेट करेंगे। ठीक है, अब इसके बारे में बात करते हैं। देखो इसमें इंडिया का जो नेवी शिप है जिसको हम I N S Kochi कहते हैं, जिसने इसमें पार्टिसिपेट किया। तो क्वेश्चन पहली बात तो एक्सरसाइज कौन से दो देशों के बीच में हुई, इंडिया और सऊदी अरेबिया के। उसके बाद इसमें कहाँ जो है वो कौन सा शिप इसमें पार्टिसिपेट किया, I N S Kochi में इसमें पार्टिसिपेट किया है इस एक्सरसाइज में, ध्यान रखिएगा। इसके बाद है सी कैट। सी कैट की फुल फॉर्म देखिए है South East Asia cooperation and training military exercise. India और यूएस की नेवी के बीच में ये एक्सरसाइज हुई है, बताना है कहाँ पे हुई है, तो ये सिंगापुर में हुई है। ठीक है, सिंगापुर में एक्सरसाइज हुई है। इस बार इसका कौन सा edition हुआ है, बीसों edition हुआ है। और इसमें और भी अदर कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया है। देखो जैसे ऑस्ट्रेलिया है, बांग्लादेश है, ब्रूनेई, कनाडा, सो काफ़ी सारी कंट्रीज़ थी जिन्होंने इसमें एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया। 2002 से ये जो एक्सरसाइज है वो होती चली आ रही है, तो ध्यान रखिएगा बीसों edition इस बार कराया गया है।
अगला क्वेश्चन है कोंकण। कोंकण जो एक एक्सरसाइज है वो भारत की देश की नौसेना और किस देश की नौसेना हो जाएगी? ब्रिटेन हो जाएगा, ठीक है। तो भारत और ब्रिटेन के बीच में हुआ कोंकण एक्सरसाइज। भाई इसमें कौन से शिप ने पार्टिसिपेट किया है? तो इसमें देखो I N S तबर ने, ये इंग्लिश चैनल पे कंडक्ट हुई है और दूसरी तरफ ये आप एच एम एस देख सकते हो, ये ब्रिटेन का शिप है। हर साल 2004 से ये हर साल एक्सरसाइज हो रही है। दोनों देशों के बीच, नौसेना के बीच में आपसी तालमेल को बढ़ाना, आपसी सहयोग को बढ़ाना इसका मेन उद्देश्य है। तो ये कौन सी एक्सरसाइज है? कोंकण 2021। तो आज हमने जो कवर किया है वो सभी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है जो इसी साल में हुई है, आपके 2021 में हुई है। और ये वीडियो आपकी काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी क्योंकि इसमें हमने काफ़ी सारे पॉइंट को डिस्कस किया। मैं आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी आपको इस वीडियो से, और जो भी क्वेश्चन आप लोगों से मैंने पूछे हैं मैं आशा करती हूँ कि आप लोग ज़रूर उसको कमेंट करके आंसर करेंगे। तो आप लोगों से अगली वीडियो में मुलाकात होगी किसी अदर इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video.